एलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों पाकिस्तान अक्सर ये रोना रोता है कि भारत जमू कस्मिन में रेफरेंडम यानि की जनमत संग्रे नहीं करता या करना चाहता है लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे पाकिस्तान ही जमू कस्मिन में रेफरेंडम को लेकर जूट फैला रहा है और वो जान बुच कर भारत को इस पर बदनाम करने की कोशिश करता रहता है पहली बात की PM नहरू की एक गलती से इसकी नौबत आ गई और अगर ये होना भी हो तो इसके लिए पाकिस्तान को UN की एक Resolution 47 की कुछ बातों को मानना होगा जिसके लिए वो कभी तयार नहीं होगा तो आज के इस वीडियो में हम UN Security Council में जमू कश्मीर में जनमत संग्रह को लेकर पास हुई एक Resolution 47 की बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर इस बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं जब 1947 में भारत और पाकिस्तान अलग हुए तब उसके ठीक बात पाकिस्तानी आर्मी और कबालियों ने जमू कश्मीर पर हमला कर दिया और इस डर से जमू कश्मीर के तब के महराजा हरी सिंग ने इंस्टूमेंट आफ एकसेशन पर साइन कर जमू कश्मीर में इंडियान आर्मी को आने की अनुमती दे दी लेकिन चुकी पाकिस्तानी आर्मी महाराजा की इस Instrument of Excession को साइन करने से पहले ही जमू कश्मीर में घोश चुकी थी इसलिए तब के Governor General Lord Mountbatten के कहने पर महाराजा हरी सिंग ने कश्मीर की जनता के लिए जनमस सेंग्रे का प्रस्ताव रख डाला और जल्दी PM नहरू ने रेडियो पर इसकी घोशना कर दी जिसकी की बिलकुल भी जरूरत नहीं थी और PM नहरू की इस गलती ने भारत को इतना बड़ा नासूर दे दिया ये मामला UN में गया और UN Security Council ने 21st April 1948 को Resolution 47 पास किया इस Resolution 47 में भारत के द्वारा जमू कश्मीर में जनमत संग्रे करने से पहले कुछ नियम बताए इस Resolution के मुताबित जमू कश्मीर में जनमत संग्रे करने से पहले दोनों देशों को कुछ बातों को मानना था और वो भी Sequentially मतलब एक के पूरा होने पर ही दूसरी ये थी नमबर एक पाकिस्तान को अपनी आर्मी और ट्राइबल लोगों को P.O.K के चप्पे चप्पे से हटाना होगा और ऐसा करने के बाद UN के एक टीम आकर इसका जायजा लेगी नमबर दो इंडिया को भी अपनी आर्मी जमू कश्मीर से कम करनी होगी और सिर्फ इतनी रखनी होगी जितना की वहाँ law and order maintain करने के लिए जरूरी हो और ऐसा दोनो देशों के करने पर फिर जब इंडिया कमफर्टेबल हो तब वो जनमत संग्रे करा सकता था ऐसा resolution 47 में कहा गया अब इस जनमत संग्रे की बात को लेकर पाकिस्तान हमेशा आवाज उठाता है लेकिन क्या वो इसके पहले पॉइंट को मान कर P.O.K. से अपनी आर्मी और कबालियों को हटाएगा ये resolution 47 1948 में पास हुई थी लेकिन उसके बाद 1963 में पाकिस्तान ने gift के तोर पर P.O.K. का एक भाग चाइना को दे दिया था क्या वो चाइना से इसे वापस मांग सकता है या जबरदस्ती ले सकता है क्योंकि resolution 47 पास होते वक्त वो gift किया हुआ भाग P.O.K. में ही था इतना सब जानते हुए भी पाकिस्तान अपना जूटा प्रोपोगेंड़ा फैला रहा है तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना अपने ओपिनियंस कमेंट करके बताना और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करना तक कि उनक तक भी ये info पहुंच सके तो ये थी जमू कस्मी में referendum से जूड़ी बात हैं तब तक के लिए goodbye और हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ